स्रदान मंत्री मोधी जी बात करें, मौनसुन सत्र की शुरुआत हो रही है, आइए सुनते ह। अर्पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी की नहीं होगी, ये थालखन्द एक प्रकार से बहुत महत्वपूर है। यह आजहादी के अमरित महत्व का तालखंड है, 15 अगस का विशेश महत्व है, और आने वाले पतीज साल के लिए देश जब सतावदी मनाएगा, तो हमारी पतीज साल की आत्रा कैसी रहे? और आने वाले पतीज साल के लिए देश जब सतावदी मनाएगा, तो हमारी पतीज साल की आत्रा कैसी रहे? हम कितनी तेज गती से चले, कितनी नई उचाईयों को पार करे, इसके संकल्प लेने का एक कालखंड है, और उन संकल्पों के प्रती समर्पित हो करके, देश को दिशा देना, सदन देश का नित्युत्व करे, सदन के सभी मान्य सदस्या, राष्ट में नई उर्जा भरने के लिए निमित्त बने, उस अर्थ में ये सत्र भी बहुत महत्वपून है, ये सत्र इसले भी महत्वपून है, कि इसी समय राष्ट्पतिपद और उपराष्ट्पतिपद के चुनाव हो रहे हैं, आज मद्दान भी हो रहा है, और इसी कालखन में देश को नई राष्ट्पति, नई उपराष्ट्पति, उनका मारदर्शन प्रारंब होगा, हम हमेशा सदन को समबाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं, तीर्थक्षेत्र मानते हैं, जहां खुले मन से समबाद हो, जरुवत पड़े का वाद विवाद हो, आलोचना भी हो, बहुत उत्तम प्रकार का एनालिसिस करके, चीजों का बारिकियों से विश्ट्लेशन हो, ताकि नीती और निर्णयों में बहुती सकारात्म योगदान हो सके, मैं सभी आदनिय सांसदों से यही आगर करूँगा, कि गहन, चिंतन, गहन, चर्चा, उत्तम, चर्चा और सदन को हम जितना ज़्यादा प्रोडक्टिव बना सके, सदन को जितना ज़्यादा फ्रुट्फुल बना सके, उसलिए सब का सयोग हो और सब के प्रयास से ही लोगतंतर चलता है, सब के प्रयास से ही सदम उत्तम निने करता है और इसलिए सदम की गरिमा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तवियों का निर्वा करते हुए इस सत्र का राष्ट हित में सरबाती को प्योग करे और हर पल याद रखे कि आजहदी के लिए जिनों ने अपनी जवानी खपा दी अपना जीवन खपा दिया जिन्दगी जेलों में काटी कुछने शहादत सुकार की उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब पंदर आगस सामने है तब सदन का सरबादिक सकारात वग्योग हो यही मेरी सबसे प्रार्तना है आप सब का भी बहुत बहुत धन्यवाद तो प्रदान मंत्री नरेंद बोधी बात करते हैं संसत के मौनसुन सत्र के शुरुआत के वक्त और उम्मीद की जाए कि यह संसत्र काफी कामकाज करने वाला होगा खुद वो कह रहे हैं कि बड़े एक्षिन वाला रहने वाला है